Hey guys welcome back to my channel hope you all are well so आज की वीडियो में मैं आप आप लोगों के साथ एक मेकअप लुक शेयर करने वाली हूँ। सो, मेरे क्लाइंट की एनिवर्सरी की लुक थी ये तो इनको यही ऐसा ही लुक चाहिए था। सो, उनके हिसाब से मैंने ये लुक उनको दिया था जो कि उनको बहुत ही ज़्यादा पसंद आई थी। सो, मेकअप से लेके हेयर स्टाइल तक सब वीडियो मैं शेयर करने वाली हूँ आपके साथ। So keep on watching the video. So ये मेरे क्लाइंट की बिफ़ोर की लुक थी। सो, सबसे पहले मैं सी टी एम कर लिया था स्किन में। सी टी एम मतलब क्लींजिंग टोनिंग मॉइस्चराइजिंग। उसके बाद मैं ये प्राइमर अप्लाई कर ली हूँ। सो, क्योंकि इनके फेस पर ज़्यादा मार्क नहीं था तो मैंने सिर्फ इनके आँखों पर ही करेक्टर अप्लाई किया हूँ। सो, मैंने यहाँ पे सो मैंने यहाँ पे ऑरेंज करेक्टर का यूज़ किया है। सो बेस के लिए मैंने यहाँ पे क्रायलॉन का सुप्रे पैलेट में से पैलेट का बेस यूज़ किया है। विंटर की सीज़न है इसीलिए मैंने सुप्रा पैलेट का ही यूज़ किया है। सो अच्छे से ब्लेंड करने के बाद बेस को अच्छे से ब्लेंड करने के बाद मैं यहाँ पे थोड़ा सा हाइलाइटर अप्लाई करूँगी जो कि क्रायलॉन का ही है। बेस को अच्छे से ब्लेंड करने के बाद मैं अप्लाई करूँगी ट्रांसलूसेंट पाउडर जो कि क्रायलॉन का है। ब्रश की हेल्प से मैं पाउडर को बहुत ही अच्छे से फेस में अप्लाई कर लूँगी। उसके बाद मैं फेस पे करूँगी कंटूर। मैंने यहाँ पे कंटूर के लिए मैंने शेडो पैलेट का ही यूज़ किया है और बहुत ही हल्का सा ही कंटूर किया है उनके चीक पर, नोज़ पर और जॉ लाइन पर, क्योंकि मेरे पास अलग से कंटूर पैलेट नहीं था तो इस, इसी वजह से मैंने यहाँ पे डार्क कलर का शेड यूज़ किया है, शेडो का ही शेड यूज़ किया है डार्क कलर का। सो अच्छे से कंटूर को ब्लेंड कर लूँगी और अप्लाई करूँगी मैंने यहाँ पे ब्लशर। ब्रश की मदद से ब्लशर को अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी और फिर मैं अब मैं अप्लाई करूँगी कॉम्पैक्ट पाउडर जो कि शुगर कॉस्मेटिक्स का है। सो कॉम्पैक्ट पाउडर को आँखों के नीचे, फोरहेड पर और कंटूर एरिया को छोड़कर बाकी एरिया में मैंने कॉम्पैक्ट पाउडर अप्लाई करूँगी ब्रश की हेल्प से। सो अब मैं आईब्रोज़ को ड्रॉ कर लूँगी। मैंने यहाँ पे म्यूज़िक फ्लावर का ब्राउन कलर का जेल लाइनर यूज़ किया है आईब्रोज़ को ड्रॉ करने के लिए।
सो
आई मेकअप के लिए मैंने यहाँ पे ब्यूटी ग्लेस का शेडो पैलेट यूज़ किया है और ये ऑरेंज कलर का शेड लूँगी और एज अ ट्रांजिशन मैं अप्लाई करूँगी क्रीज पर, फ्लैपी ब्रश की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। उसके बाद मैं अप्लाई करूँगी ये थोड़ा सा रेड शेड और आउटर कॉर्नर पर और इनर कॉर्नर पर अप्लाई कर लूँगी। फिर
सो, मैंने यहाँ पे हेलो आई मेकअप किया है। सो इसी वजह से मैं आई लिड पर थोड़ा सा कम बेस अप्लाई कर लूँगी और उसके ऊपर मैं थोड़ा सा शिमरी शेड अप्लाई कर लूँगी और उसके बाद मैं अप्लाई करूँगी ग्लिटर।
फिर थोड़ा सा रेड कलर का शेडो लेकर आउटर कॉर्नर पर इनर कॉर्नर पर थोड़ा सा अप्लाई कर लूँगी, अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी ताकि कोई हर्ष लाइन ना रहे।
शेडो को अच्छे से ब्लेंड करने के बाद अब मैं अप्लाई करूँगी ग्लिटर। मैंने यहाँ पे गोल्डन ग्लिटर का यूज़ किया है। अब मैं लोअर वाटर लाइन पर काजल अप्लाई कर लूँगी और वही रेड कलर का शेडो भी अप्लाई कर लूँगी लोअर लैश पर और काजल के साथ स्मच कर लूँगी। फिर यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ लाइनर और मस्कारा और ब्राबोन और इनर कॉर्नर को भी हाईलाइट कर लिया है। लिपस्टिक अप्लाई करने के बाद मैं सीधा हेयर पर काम करूँगी। यहाँ पे मैंने यहाँ पे मेकअप रेवोल्यूशन का फिक्सर यूज़ किया था। सो गाइस हेयर का वीडियो मैंने पूरा बना नहीं पाई जल्दबाजी में, सो, उसके लिए सॉरी। सो ये रहा हेयर, पूरा हेयर का काम। सो, मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पफ किया था और पूरे हेयर को मैंने ओपन हेयर स्टाइल किया था, तो सो कर्ल कर लिया था। So guys this is the final look. I hope you will enjoy the video. आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये लुक कैसा लगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं so please like share and subscribe my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।